Hello viewers, welcome back Farhat fashion. यहाँ पर मैंने dress बनाने के लिए कुछ इस तरह का फैब्रिक लिया है और लेसें ली हैं। यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ये है हमारा दुपट्टा, जो हम dress बना रहे हैं उस पर दुपट्टा यहाँ पर वेयर करेंगे। मैंने ग्रीन के साथ ये येलो दुपट्टा लिया है, ये मस्टर्ड येलो है कलर जो आप देख रहे हैं। और ये जो फैब्रिक है दुपट्टे का सिल्क एंड बनारसी दुपट्टा। यहाँ पर मैंने इस तरह की लेस ली है, आप देख लीजिए। इसमें मैं dress में लगाऊंगी, कहाँ कहाँ लगाऊंगी आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप मत करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने टॉप के लिए ये बनारसी पीस लिया हुआ है फैब्रिक। तो चलिए मैं इसको इस तरह से टू पार्ट में रख लेती हूँ। मैं इसको आपको बता देती हूँ कितना फैब्रिक है। यहाँ पर मैंने सिर्फ आधा मीटर फैब्रिक लिया हुआ है, ठीक है। अगर आप फोर्टी का चेस्ट से ऊपर dress बनाना चाह रहे हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर टॉप के लिए एक मीटर फैब्रिक लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से पहले सबसे पहले हम इसकी लेंथ ले लेंगे। तो इस तरह से पहले आपको टू पार्ट में रखना है। हम यहाँ पर टॉप जो बना रहे हैं उसका फर्स्ट पार्ट यानी कि फ्रंट पार्ट cutting करेंगे। तो इस तरह से इसको आपको रख लेना है जैसे मैंने फैब्रिक रखा है। और यहाँ पर आपको चेस्ट के लिए नाइन इंच लेना है, उसमें टू इंच प्लस करना है, तो टोटल इलेवन इंच का फैब्रिक आपको फोल्ड करना है, ठीक है। हम यहाँ पर टॉप की लेंथ ले रहे हैं थर्टीन इंच, तो इस तरह से आपको एक थर्टीन इंच पे एक मार्क कर लेना है, ठीक है। आपको ये वाला मार्क स्ट्रेट करना है और एक सेवन इंच पे मार्क करना है। ये हमारा आर्म होल्स का मार्क होगा। इस वाले मार्क को आप स्ट्रेट ड्रॉ करेंगे और इसी तरह से आप ये वाले भी मार्क को ड्रॉ करेंगे। फिर उसके बाद आपको शोल्डर्स के लिए लेना है। अगर आप बैकलेस आप थोड़ा सा बनाना चाह रहे हैं, नेक का आपका बड़ा है, तो आप यहाँ पर शोल्डर सिक्स इंच लीजिएगा। हमने यहाँ पर शोल्डर सेवन इंच लिए क्योंकि हमारा नेक छोटा है, ठीक है। यहाँ पर हमने एक लाइन इस तरह से ड्रॉ कर ली है जो आप देख रहे हैं। यहाँ अब हम आर्महोल्स के लिए इस तरह का आप स्केल इसके ड्रॉ भी कर सकते हैं। और नॉर्मली आप जो यहाँ पर से मैं आपको बताती हूँ, यहाँ पर से आपको एक इंच रखना है, ठीक है। वन इंच यहाँ पे एक मार्क करना है, इस तरह से आपका राउंड हो जाए। अब शोल्डर पे हम हाफ इंच डाउन करेंगे। चेस्ट हमारा है थर्टी सिक्स, उसका वन फोर्थ हम यहाँ पर नाइन इंच लगा देंगे, मार्क कर देंगे। वेस्ट के लिए भी हम इतना ही मार्क करेंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे। फिर उसके बाद हम प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ से आपको ऊपर शोल्डर से नाइन इंच पे एक मार्क करना है और इस साइड से आपको फोर इंच पे एक मार्क करना है, ठीक है। जब आपका ये मार्क हो जाएगा तो आपको अब एक स्ट्रेट मार्क फिर से ड्रॉ करना है। आपको इस हिसाब से स्केल लेना है और ये वाले मार्क को स्ट्रेट कर देना है। फिर यहाँ से हल्का सा आपको आर्म होल्स की तरफ राउंड कर देना है, ठीक है। इस तरह से आप राउंड कर लेंगे। जो आपने फोर इंच पे मार्क किया था वहाँ पर आपको एक साइड से सिक्स सेंटीमीटर लेना है और दूसरे साइड से सिक्स सेंटीमीटर लेना है। टोटल आपको डेढ़ इंच का एक मार्क करना है और इस तरह से ये वाले मार्क को बना लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद हम आप लोग कर लेंगे अपनी cutting.
अब यहाँ पर से आपको आर्मोल्स जो मैंने मार्किंग करी है, सेम आपको इसी पे cutting करना है, आपको अलग से कोई मार्किंग नहीं करना है, ठीक है। और फिर इसके बाद आपका जो ये वाला पार्ट है इसको कैसे कट करना है ध्यान से आप देखिएगा। पहले तो हम लोग बैक वाले पार्ट को cutting कर लेंगे और फिर हम लोग ये वाले मार्किंग जो आपकी प्रिंसेस कट है उसमें बाद में कट करेंगे, ठीक है। इस तरह से पहले आपको बैक में क्या करना है, सेम बाकी सारी मार्किंग करनी है, बस आर्म होल्स में आपको वन इंच एक्स्ट्रा लेना है और उस पर मार्किंग करनी है। यहाँ पर से इस तरह से एक आपको कट लगा लेना है, जो बैक में भी आपकी डॉट जाएगी, सेम ऐसी आपकी डॉट जाएगी जैसे मैंने मार्क किया। दोनों साइड आपको बैक वाले पार्ट में डॉट डाल लेनी है। अब हम अपना बैक फ्रंट वाला पार्ट फिर से लेते हैं और इसको cutting करते हैं। ये वाला पार्ट जो है उसको आपको इस तरह से cutting कर लेना है और ये वाला पार्ट है इसको कट करके आपको निकाल देना है। ये एक्स्ट्रा फैब्रिक है हमारा। और फिर इसके बाद यहाँ पर हम इसको जॉइन कर देंगे। इस तरह से आपको ओपन करना है, ठीक है। फिर एक पार्ट आपको इस तरह से रख के दूसरी साइड से दोनों पार्ट को रख के जॉइन कर लेना है। अब हम अपने टॉप के बॉटम को cutting करने के लिए मैंने इस तरह का फैब्रिक लिया है। ये हमारा है वेलवेट फैब्रिक, आप यहाँ पर कोई और भी फैब्रिक ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक साइड से आपको लेना है, जैसे आप अम्ब्रेला cutting करते हैं सेम आपको यहाँ पर cutting करना है। एक साइड से आपको लेना है और इसको यहाँ पर से आपको इस तरह से इसको मिला देना है। जैसे मैंने रखा है फैब्रिक को सेम आपको इस तरह से रखना है। और ऊपर जो भी आपकी वेस्ट होगी, जितनी आपने उसमें वेस्ट रखी है टॉप में, उतनी ही आपको वी वाली यहाँ पर भी इसको cutting करना है। तो मैंने यहाँ पर एट इंच टोटल ले लिया हुआ है, एट इंच पे मार्क करा है। और यहाँ पर हम लेंथ लेंगे, लेंथ हमारा जो इस साइड से फैब्रिक आ रहा था उसकी मैंने लेंथ ले ली है। तो यहाँ पर हमने लेंथ ली है ट्वेंटी एट इंच टोटल। तो ऊपर से मैंने ट्वेंटी एट इंच ली है और यहाँ पर से एट इंच माइनस भी हो जाएगा, ठीक है। तो आपको इस तरह से देख लेना अच्छे से और cutting करना है। यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से दोनों पार्ट को cutting कर लिया हुआ है, कुछ इस तरह से इसका लुक आएगा। और यहाँ पर मैंने देखिए जो टॉप वाला मेरा फ्रंट वाला पार्ट है उसमें हमने आ, अपने प्रिंसेस का जो डॉट थी उसको जॉइंट कर लिया हुआ है। और नेक मैं इस तरह का बनाऊंगी जो मैंने cutting करके फैब्रिक पे पहले से पेस्ट कर रखा था। अब यहाँ पे मैं आपको जॉइंट करके दिखा रही हूँ कैसे आपको यहाँ पर मशीन से जॉइंट करना है।
यहाँ पर मैंने stitching कर ली है। अब अंदर वाले एक्स्ट्रा वाले पार्ट पे हम यहाँ पर cutting कर देंगे। ये वाला पार्ट जब हमारा cutting हो जाएगा, एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है वो अंदर की साइड में आपको फोल्ड कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर फोल्ड करने के बाद मैंने ये जो लेस ली थी आपको पहले वीडियो में दिखाया था, वही वाली लेस को आपको यहाँ पर नेक में लगाना है। ये हमारा नेक हमने यहाँ पर रेडी कर लिया हुआ है। ये हमारा फ्रंट नेक। यहाँ पर हम अपना फ्रंट वाला पार्ट लेंगे। एक मैंने स्ट्रिप को cutting करा है। जितनी हमारी यहाँ पर लेस चौड़ी थी उतना ही हमने एक strip half half inch extra लेके cutting करने के बाद यहाँ पर मैंने जॉइंट कर दिया है। अब हमने बॉटम वाला पार्ट लिया है। बॉटम वाले पार्ट को अपने टॉप वाले पार्ट में जॉइंट कर लेंगे। जैसे अब मैंने रखा है सेम आपको इसी तरह से जॉइंट कर लेना। मैंने यहाँ पर देखिए इस तरह से जॉइंट कर दिया हुआ है। फिर उसके बाद आपको अपनी लेस को लेना है, इसमें इसको कवर कर देना है, ठीक है। यहाँ पर हमने फ्रंट वाले पार्ट को रेडी कर लिया। जैसे मैंने फ्रंट वाले पार्ट को रेडी किया वैसे मैंने बैक वाले पार्ट को भी रेडी कर लिया हुआ है। अब दोनों को आपस में हम जॉइंट कर लेते हैं। तो यहाँ पर अपनी फिटिंग वाला मार्क मैंने यहाँ पर कर रखा है। अब यहाँ पर कर लेते हैं stitching. इस तरह से मैंने एक अपनी स्लीव्स बनाई है। ये बहुत ही सिंपल सी स्लीव्स मैंने यहाँ पर बनाई हुई है, बहुत इजी है। जैसे मैंने टॉप को रेडी किया था वैसे मैंने स्लीव्स को भी रेडी करा। फिर उसके बाद हमारा ये टॉप रेडी हो गया है। अब हम अपनी स्लीव्स को कर लेते हैं इसमें आर्मोल्स में जॉइंट और कुछ इस अब हमारा जो बॉटम का जो नीचे वाला पार्ट है उसमें क्या करेंगे, हम यहाँ पर लगाएंगे लेस, ठीक है। जैसे मैंने बाकी आप नेक में लेस लगाई थी वैसे मुझे बॉटम में भी लगानी थी, ठीक है। अब हमने यहाँ पर लिया है शरारे की cutting करेंगे। शरारे की cutting के लिए मैंने चार मीटर फैब्रिक लिया हुआ है और इसको फोर पार्ट में रख दिया हुआ है। और इसको रखने के बाद अब हम चलते हैं इस इस साइड पे जो हमारा बंद वाला पार्ट है वहाँ पर हम आ जाते हैं और जो हमारे टू पार्ट ओपन वाले हैं वहाँ पर छोड़ के यहाँ पर एक एट इंच पे एक मार्क करते हैं, ठीक है। एक मार्क एक साइड से करना है, जैसे मैं मार्क कर रही हूँ एट एट इंच पे मार्क करने के बाद इसको इस तरह से आपको ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद हम अपनी लेंथ लेंगे। लेंथ के लेंथ मैंने ली है थर्टी सिक्स इंच। लेंथ की मार्किंग करने के लिए आपको ऊपर की साइड से अपने इंची टेप को टू इंच पे ऊपर की साइड को निकाल देना है। फिर उसके बाद आपकी जितनी भी लेंथ है आपको ले लेना है। यहाँ पर हम थर्टी सिक्स इंच पे एक मार्क कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने जैसे एक मार्क किया उसी तरह से आपको मैं आपको दिखा देती हूँ। बहुत इजी तरीका है, आप लोग इस इस तरीक़ों को नोट कर लीजिएगा। अपना ये वाला पार्ट है, यहाँ से आपको इंची टेप रखना है और फिर जितना भी पार्ट आपका आ रहा होगा, जितना भी यहाँ पे मार्किंग आ रही हो, सेम आपको यहाँ पे ही अपने इंची टेप को रखना है और बस इसी तरह से आपको आगे बढ़ाते जाना है। जैसे मैंने इस एक साइड पे मार्क किया था वैसे ही हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर भी मार्क कर लेते हैं, ठीक है। इसी तरह से आपको आगे बढ़ते जाना है और मार्किंग करते जाना है। अब यहाँ पर से आपको यहाँ पर cutting करना है, जो भी मैंने मार्क किया है इसी पर आपको cutting कर लेना है।
अब ये वाला पार्ट जब हमारा cutting हो जाता है, यहाँ पर हमारा है फैब्रिक कम, तो उसको आपको कैसे लेना है, एक तरह इस साइड से आपको एक फैब्रिक को अपने लेना है और यहाँ पर आपको रख के, ठीक है, आपको यहाँ पर से रखना है और इस तरह से जैसे मैं रख रही हूँ सेम आपको यहाँ पर रख के और जो भी आपकी लेंथ आ रही है वहाँ पे मार्क करके इसको cutting कर लेना है। अब ऊपर जो हमने बेल्ट पे मार्किंग करी थी, अब बेल्ट वाले पार्ट को भी हम cutting कर लेंगे। इस तरह से ये वाला पार्ट cutting करने के बाद अब हमें अपने बनाना है क्रॉच वाला पार्ट। तो क्रॉच वाले पार्ट को मैंने इस तरह से आपको जैसे बेल्ट लगानी है टू इंच की, टू इंच के लिए आपको ऊपर की साइड को अपना इंची टेप निकाल देने के बाद और इस तरह से मार्क करना है। जैसे मैंने मार्क किया है सेम आपको यहाँ पर मार्क करके ये वाले पार्ट को cutting कर लेना है। मुझे सपोर्ट करने के लिए आप लोग एक लाइक तो कर सकते हैं ना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिए और बेल आइकन तो प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, वरना आपको नोटिफिकेशन कैसी मिलेगी। अब यहाँ पर देखिए मैंने जो जॉइंट लगाए थे उसको मैंने यहाँ पर stitching कर लिया हुआ है, जो हमने cutting करा था जॉइंट को। इसी तरह से आपको अपने जॉइंट को stitching करने के बाद हम लोग इस वाले पार्ट को ओपन करेंगे। एक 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 पार्ट को, दोनों पार्ट को अलग करने के बाद ये वाला हमारा क्रॉच वाला पार्ट है, इसमें हम लोग करेंगे सबसे पहले stitching और ये वाले पार्ट को अभी छोड़ देंगे। इस वाले इस साइड से करेंगे, दोनों साइड से हमें stitching कर लेना है। यहाँ पर हम आ जाते हैं, आपको अच्छे से बताते हैं कैसे आपको करना है stitching. जैसे आपको दोनों पार्ट को लेना है, ठीक है, और इस तरह से जैसे मैं stitching कर रही हूँ सेम इसी तरह से करके दोनों दोनों साइड में आपको stitching कर लेनी है। अब हम दोनों पाउचों को जॉइन करने के लिए यहाँ पर से आपको stitching करना है। यहाँ पर से दोनों पार्ट आपके अलग हैं, ठीक है, और इस तरह से आपको जैसे ज्वाइन करना है, जैसे मशीन चलाते हैं सेम आपको इसी तरह से बनाना है। यहाँ पर हम बनाएंगे अपनी बेल्ट। बेल्ट के लिए मैंने यहाँ पर फोर मीटर फैब्रिक को cutting कर लिया हुआ है और एक लंबी सी स्ट्रिप को cutting किया हुआ है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कैसे इसे ज्वाइन करना है। जहाँ से आपको क्रॉच वाला पार्ट है, ठीक है, वहाँ पर से अपने इस तरह से अपने फैब्रिक उठाना है शरारे को, और फिर उसके बाद अपना बेल्ट वाला पार्ट जो आपने cutting किया होगा उसको आपको यहाँ पर रखना है और उल्टी साइड से आपको रखना है, ठीक है, और पूरे राउंड आपको इस इस तरह से एक स्टेप को ज्वाइन कर देना है। यहाँ पर हमने इलास्टिक ले ली है और फिर इस तरह से आपको इलास्टिक को अंदर की साइड को रखना है और अपने फैब्रिक को आधा इंच अंदर की साइड को फोल्ड करके और इस तरह से आपको ओवरलॉक कर देना है। यहाँ पर यहाँ पर मैंने इस तरह से इसको लॉक करने के बाद एक ऊपर से भी हमें जो आपकी इलास्टिक होती है उसमें stitching करना होता है। ये हमारा शरारा हो गया रेडी और बहुत ही प्यारा लग रहा है। इसका घेर बहुत ही ज़्यादा है क्योंकि हमने यहाँ पर फुल सर्कल यहाँ पर बनाया हुआ है शरारे को।